दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, बिहार में पंचायत चुनाव 20 सितंबर से 25 नवंबर के बीच राज्य निर्वाचन आयोग ने भेजा प्रस्ताव। 20 अगस्त से आचार संहिता होगी लागू। कैबिनेट में पेशी के बाद 10 चरणों में वोटिंग। जी हां, बिहार में पंचायत चुनाव की तारीखों का ऐलान को लेकर उल्टी गिनती शुरू हो गई है। राज्य निर्वाचन आयोग ने अपनी तरफ से सभी तैयारियां पूरी कर ली है। दस चरणों में होने जा रहे पंचायत चुनाव की तिथि अब बीस सितम्बर से पच्चीस नवम्बर के बीच रखी गई है। आयोग की तरफ से चुनावी तिथियों से जुड़ा प्रस्ताव तैयार कर पंचायती राज विभाग को सौंप दिया गया है। राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाव से जुड़ा प्रस्ताव सरकार को भेज दिया है। आयोग की तरफ से सरकार को भेजे गए इस प्रस्ताव को पंचायती राज विभाग जल्द ही कैबिनेट में रखेगा। राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायती राज विभाग को जो प्रस्ताव भेजा है उसके अनुसार वोटिंग की तारीख 20 और 24 सितंबर, 4, 8, 18, 22 और 31 अक्टूबर, 7, 15 और 25 नवंबर 2021 हो सकती है। साथ ही आपको बता दें कि अधिसूचना जारी होते ही आचार संहिता भी लागू हो जाएगी। अधिसूचना जारी होने की संभावित तारीख 20 अगस्त है। अगली बड़ी खबर, बिहार में सौर ऊर्जा से अगले साल से होगा 250 मेगावाट बिजली का उत्पादन, 2000 लोगों को मिलेगा रोजगार। जी हां, राज्य में सौर ऊर्जा से अगले साल से 250 मेगावाट बिजली का उत्पादन होगा। इसके साथ ही करीब 2000 लोगों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार मिलेगा। नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा के मामले में इसे राज्य में पहली बार उपलब्धि के तौर पर देखा जा रहा है। इस परियोजना के लिए बिजली उत्पादन करने वाली कंपनियों का चयन इसी महीने होने की संभावना है। इनमें से सभी कंपनियों ने राज्य सरकार को बिजली बेचने के लिए अपनी अपनी कीमत की घोषणा कर दी है। बड़ी खबर, बिहार से कहीं भी पंद्रह रुपए में भेजी जा सकती है राखी, जानिए डाक विभाग के इस ऑफर के बारे में। जी हां, भाई बहन के असीम प्यार के प्रतीक पर्व रक्षाबंधन में अब कुछ ही दिन शेष रह गए हैं। बाजार रंग बिरंगी आकर्षक राखियों से सज चुका है। इधर डाक विभाग भी एक जगह से दूसरे जगहों पर राखी भेजने की तैयारियों में जुट गए हैं। भाई बहन के स्नेह को समर्पित इस त्योहार का बहनें बड़ी बेसब्री से इंतजार करती है और हमेशा कोशिश करती है कि किसी भी हालत में भाई की कलाई सुनी न रहे। इसके लिए कभी वह लंबा फासला तय करती है तो कभी अपने प्यार और आशीर्वाद को लिफाफे में बंद कर डाक के द्वारा अपने भाई के पास पहुंचाती है। अब डाक विभाग मात्र पंद्रह रुपये में एक जगह से दूसरे जगह पर राखी पहुंचा देगी। इसके लिए डाक विभाग ने ई एम एस यानी एक्सप्रेस मेल सर्विस शुरू करने जा रही है। डाक अधीक्षक रंजय कुमार सिंह ने बताया कि राखी के लिए स्पेशल प्लास्टिक लेमिनेटेड लिफाफा लाया गया है। दरअसल अब मात्र पंद्रह रुपये में कोई भी बहन देश के किसी भी कोने में राखी भेज सकती है।
बड़ी खबर, जातीय जनगणना को लेकर मुखर हुए सीएम नीतीश कुमार, पत्र लेकर पीएम मोदी से मांगा मिलने का समय। जी हां, जातीय जनगणना के मुद्दे पर बिहार के सीएम नीतीश कुमार ने पीएम नरेंद्र मोदी को पत्र लिखा है। यह जानकारी स्वयं नीतीश कुमार ने मीडिया से बातचीत में दी है। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमने पीएम को जातीय जनगणना के संबंध में मिलने के लिए पत्र लिखकर समय मांगा है। बता दें कि बिहार सरकार जातीय जनगणना कराना चाहती है, लेकिन केंद्र सरकार इसको लेकर तैयार नहीं है। बड़ी खबर, नदियों का जलस्तर बढ़ने से कई गांवों में घुसा बाढ़ का पानी, जनजीवन प्रभावित। जी हां, पटना सिटी अनुमंडल के फतुहा और दनियावा प्रखंड में लोकाइन और मतमाहिन नदी का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। वहीं दरगाह नदी और पुनपुन नदी का जलस्तर पिछले 24 घंटे में बढ़ा है। इन नदियों के जलस्तर में वृद्धि होने से फतुहा प्रखंड के मानसिंहपुर पंचायत और अलवालपुर पंचायत के दर्जनों गाँव में बाढ़ का पानी घुस चुका है, जिससे जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। इलाके में हर तरफ पानी ही पानी दिख रहा है, जिससे यहाँ के रहने वाले लोगों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इलाके के लोग मदद की मांग कर रहे हैं। दूसरी तरफ पटना सिटी में घाटों पर गंगा का पानी दरगाह नदी के पानी के बहाव को सैंड बैग से रोकने की कोशिश। जी हां, भारी बरसात के कारण नदियों को उफान से बिहार की राजधानी समेत कई जिलों में बाढ़ का खतरा पैदा हो रहा है। एक तरफ नदियां उफान पर है तो दूसरी तरफ पानी की तेज धार के कारण बांधों में कटाव हो रहा है। पटना में एनआईटी घाट पर पानी चढ़ने के बाद अब पटना सिटी के महावीर घाट और गाय घाट में भी गंगा पाथवे पर पानी चढ़ गया है। सुरक्षा को लेकर अलर्ट किया गया है। पटना के धनरुआ प्रखंड के सेवदा बिगोहा में दहरदा नदी में पानी के बहाव को सैंड बैग से रोकने की कोशिश हो रही है। नदियों के जलस्तर में बढ़त जारी है। बाढ़ का पानी बढ़ने से लोगों की चिंता बढ़ गई है। इस खतरे से निपटने को लेकर प्रशासन ने बांधों के साथ अन्य इलाकों में निगरानी के पदाधिकारियों को जवाबदेही के साथ लगा दिया है। पटना में ग्रामीण इलाकों के साथ शहर में भी नदी का बढ़ता जलस्तर चिंता बढ़ाने वाला है। दूसरी तरफ भागलपुर में गंगा और कोसी नदी का जलस्तर तेजी से बढ़ रहा है। वहीं खगड़िया और कटिहार जिले में दोनों नदियां खतरे के निशान को पार कर गई है। इससे दोनों नदियों के किनारे रहने वाले लोगों को बाढ़ का भय सता रहा है। कटिहार जिले में सभी नदियों के जलस्तर में वृद्धि हो रही है। कोसी और बरंडी नदी के बाद गंगा का जलस्तर भी चार प्रखंड में खतरे के निशान को पार कर गया है। बाढ़ नियंत्रण विभाग ने कटिहार जोन के सभी अभियंता को हाई अलर्ट किया गया है। वहीं खगड़िया जिले में गंगा, कोसी, बागमती व बूढ़ी गंडक नदी दूसरे दिन भी उफान पर रही। गंगा के जलस्तर में पिछले 24 घंटे में 14 सेंटीमीटर व बागमती में 26 सेंटीमीटर की वृद्धि हुई। हालांकि अभी गंगा और बूढ़ी गंडक नदी खतरे के निशान से नीचे है, जबकि कोसी व बागमती खतरे के निशान से ऊपर है। वहीं मुंगेर जिले में गुरुवार को गंगा के जलस्तर में 21 सेंटीमीटर की बढ़ोतरी दर्ज की गई है।
अगली बड़ी खबर, बाढ़ प्रभावित इलाकों का मुख्यमंत्री ने किया दौरा, अधिकारियों को दिए कई निर्देश। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कल पटना, नालंदा, गया एवं जहानाबाद जिले के बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का दौरा किया। हवाई सर्वेक्षण के दौरान मुख्यमंत्री ने दक्षिण बिहार के नदियों के जलस्तर की स्थिति, ओवरटॉपिंग, नदियों के कटाव की स्थिति, बाढ़ के कारण हुए फसलों के नुकसान एवं जल जमाव की स्थिति का जायजा लिया। पटना जिले के दनियावा, फतवा, धनरुआ प्रखंड, वहीं नालंदा जिले के हिलसा, कराई पुसराय, एकंगसराय, रोही प्रखंड, जहानाबाद जिले के हुलसासगंज, मोदनगंज प्रखंड तथा गया जिले के बोधगया, टेकारी प्रखंडों का मुख्यमंत्री ने हवाई सर्वेक्षण किया। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का हवाई सर्वे करने के बाद पटना पहुंचने पर मुख्यमंत्री ने पत्रकारों से बातचीत की। मुख्यमंत्री ने पत्रकारों को बताया कि कल उन्होंने पटना, नालंदा, गया एवं जहानाबाद जिले के बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का हवाई सर्वेक्षण किया। इन जिलों के कई इलाके बाढ़ से बहुत ज्यादा प्रभावित है। अगर गंगा नदी का जलस्तर और ज्यादा बढ़ता है तो इन इलाकों में बाढ़ का खतरा और ज्यादा बढ़ जाएगा। साथ ही उन्होंने कहा कि बाढ़ की स्थिति को देखते हुए हमने निर्देश दिया है कि आज से पटना और नालंदा जिले के डीएम और उनके साथ दूसरे अधिकारी जाकर पूरे इलाके का सर्वेक्षण करेंगे, टाल क्षेत्रों का भी जायजा लेंगे। उसके अगले दिन गया और जहानाबाद के डीएम और अधिकारी उन इलाकों का सर्वेक्षण करेंगे। बड़ी खबर, कोरोना के बीच पटना में डेंगू की दस्तक, पंद्रह के बाद बढ़ेगा खतरा, जल जमाव वाले इलाकों में बढ़ रहा है मच्छरों का प्रकोप। जी हां, पटना में डेंगू एक बार फिर से दस्तक देने लगा है। शहर के सरकारी और निजी अस्पतालों में अब डेंगू पीड़ित पहुंचने लगे हैं। पूर्व में डेंगू का केंद्र बना ट्रांसपोर्ट नगर, चित्रगुप्त नगर, आरएमएस कॉलोनी, चीना कोठी मंदिरों के अलावा अब Shastri Nagar, Digha post office road, Ramnagari, Rupaspur, Gardanibagh, Jawahar Nagar, Shastribad आदि इलाके से भी इक्के दुक्के मरीज अस्पताल अथवा निजी क्लिनिकों में भी इलाज कराने पहुंचने लगे हैं। आईजीआईएमएस के डॉक्टर मनोज चौधरी ने बताया कि डेंगू के मरीज एक दो की संख्या में आ रहे हैं, लेकिन अगले कुछ दिनों में इसका प्रकोप और बढ़ सकता है। संख्या में चिकित्सकों का कहना है कि डेंगू का प्रकोप पंद्रह अगस्त के बाद से और बढ़ सकता है। बड़ी खबर, आयांश के इलाज के लिए मंत्री मुकेश सहनी ने दिया अपना एक माह का वेतन, लोगों से की मदद की अपील। जी हां, वीआईपी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बिहार सरकार के पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग के मंत्री मुकेश सहनी ने कल एक बेहद ही दुर्लभ और खतरनाक बीमारी स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी से जूझ रहे आयांश के इलाज के लिए अपने एक महीने का वेतन दिया। पटना के रूपसपुर में रहने वाले आयांश, जो मात्र दस माह का छोटा बच्चा है, उसकी गंभीर बीमारी का पता लगने के बाद मुकेश सहनी खुद उनके घर गए। वहां उन्होंने आयांश और उनके परिजनों से मुलाकात की, आयांश का हाल जाना, फिर अपने एक महीने का वेतन उसके इलाज के लिए देने का फैसला किया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि डॉक्टरों का कहना है कि इस बीमारी के इलाज के लिए जिस इंजेक्शन की जरूरत है वो सोलह करोड़ रुपए का है। इस परिवार के लिए इतनी रकम एकत्र करना संभव नहीं है, लेकिन इस मुश्किल वक्त में बिहार के लोग आयांश के साथ हैं।
बड़ी खबर, आंदोलन के बाद रेलवे का बड़ा फैसला, बढ़िया और गहमर स्टेशन पर सात जोड़ी स्पेशल ट्रेन का ठहराव होगा। जी हाँ, बढ़िया स्टेशन पर ट्रेनों के ठहराव को लेकर पिछले दिन लोगों ने आंदोलन किया था। दिल्ली हावड़ा लाइन पर ट्रेनों के परिचालन इससे प्रभावित हुआ था और इसके बाद रेलवे ने कई ट्रेन के स्टॉपेज यहाँ पर दे दिए थे। अब रेलवे ने सात स्पेशल ट्रेनों का ठहराव भी बढ़िया और गहमर स्टेशन पर दिया है। पाँच अगस्त यानी कल से ही दानापुर मंडल के बढ़िया और गहमर स्टेशन पर अस्थायी रूप से सात जोड़ी स्पेशल ट्रेन का ठहराव दिया गया है। बड़ी खबर, बिहार के हर किसान का होगा खास यूनिक आईडी, बीज निगम ने शुरू की तैयारी। जी हां, बिहार राज्य बीज वितरण निगम बीजों के वितरण और संग्रहण प्रणाली को पारदर्शी बना रहा है और सॉफ्टवेयर में बदलाव कर किसानों के लिए सहूलियत बढ़ाने जा रहा है। किसानों से बीज संग्रहण की सूचना के लिए लेजर सिस्टम शुरू किया जाएगा। प्रत्येक कलेक्शन सेंटर पर अलग अलग सीजन के लिए सभी किसानों को एक ही पंजीयन संख्या निर्गत होगा। अब एक किसान को स्थायी रूप से एक यूनिक आईडी जारी किया जाएगा। इसी आईडी के आधार पर किसान किसी भी सीजन में बीज के लिए आवेदन कर सकेंगे। बड़ी खबर, लालू की सक्रियता ने आरजेडी को दी ताकत, मंडल की राजनीति को धार की तैयारी, सात को हर जिले में धरना प्रदर्शन। जी हां, लालू प्रसाद यादव की सक्रियता ने आरजेडी को बड़ी ताकत दे दी है। जातीय जनगणना की सियासत गर्माहट को और ताप देने के लिए आरजेडी ने अब मंडल की राजनीति को धार देने की तैयारी कर ली है। इसके लिए सात अगस्त को मंडल दिवस के अवसर पर बिहार के सभी जिला मुख्यालय पर आरजेडी के कार्यकर्ता धरना प्रदर्शन करेंगे। इसमें जातीय जनगणना कराने, आरक्षित कोटे से बैकलॉग के लाखों रिक्त पद भरने और मंडल आयोग की शेष रिपोर्ट लागू करने की मांग होगी। अगली बड़ी खबर, भारत के खाते में एक और चांदी, संतावन किलो वर्ग की कुश्ती में रवि का शानदार प्रदर्शन, ब्रॉन्ज से चुके दीपक। जी हां, टोक्यो ओलंपिक में भारतीय पहलवान रवि दहिया ने फाइनल के मुकाबले में चांदी जैसी चमक दिखाते हुए सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया। संतावन किलो वर्ग की कैटेगरी के मुकाबले में स्वर्ण पदक जीतने की उनकी उम्मीद दो बार के वर्ल्ड चैंपियन रूस के जावोर योगदेव ने खत्म कर दी। हालांकि रवि सिल्वर मेडल लेकर ही भारत लौटेंगे। योगुएव ने उन्हें तीन पॉइंट से मात दी है। मैच का कुल स्कोर सात चार रहा है। इसके साथ ही भारत का तेरह साल से ओलंपिक में गोल्ड मेडल का इंतजार अभी भी जारी है। अंतिम बार 2008 में शूटर अभिनव बिंद्रा ने गोल्ड मेडल जीता था। वहीं अगली बड़ी खबर, ब्रॉन्ज मेडल मैच में भारतीय पुरुष हॉकी टीम की शानदार जीत, जर्मनी को पाँच चार से हराया। जी हाँ, टोक्यो ओलंपिक में भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने इतिहास रच दिया है। इकतालीस साल के सूखे को खत्म करते हुए भारत को हॉकी में ब्रॉन्ज मेडल दिलाया है। भारत ने जर्मनी को पाँच चार से मात दी है। भारत के लिए शानदार जीत है। भारतीय टीम के सिमरनजीत सिंह ने दो गोल दागे हैं। टीम इंडिया के इस मुकाबले में खराब शुरुआत भले ही रही हो, लेकिन फिर उसने लगातार गोल दागकर वापसी की है।
और अंत की बड़ी खबर, तेज प्रताप की सदस्यता को चुनौती, नामांकन पत्र में संपत्ति छुपाने का आरोप। जी हाँ, बड़ी खबर पटना से सामने आ रही है। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव की मुश्किलें बढ़ गई है। राजद विधायक तेज प्रताप यादव की विधानसभा सदस्यता को हाईकोर्ट में चुनौती दी गई है। बिहार के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री के ऊपर नामांकन पत्र में संपत्ति छुपाने का आरोप लगा है। याचिका में चुनाव आयोग समेत अन्य को प्रतिवादी बनाया गया है। इस मामले को लेकर पटना हाईकोर्ट में अगली सुनवाई 2 सितंबर को होगी। हाईकोर्ट के जज जस्टिस वीरेंद्र कुमार की एकल पीठ ने विजय कुमार यादव की याचिका पर सुनवाई करते हुए यह आदेश पारित किया है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि वर्तमान में कोरोना की स्थिति को देखते हुए बिहार में जितने भी धार्मिक स्थल बंद पड़े हैं उसको खोलने चाहिए या नहीं, इस जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।